The Last Man on Earth, Season 4, Episode 11 पिछले एपिसोड में हमने देखा कि जास्पर घर छोड़के चला गया है और फैमिली में एक नया मेंबर आ गया है तो चलिए आगे बरते हैं अब हमें टेंडी और टोट को कारल की इंसानों के मास्क खाने के वज़े से वहाँ उल्टी करते हुए दिखाई जाता है तोनों वहाँ से भाग जाते हैं पर कारल उन्हें जाते हुए देख लेता है टेंडी और टेंडी घरा कर सब को ये बात बदाते है पर कोई उन पे विश्वास नहीं करता और उन पे हसने लगते है फिर दोनों ये प्रूप करने के लिए कारल का वेट कर रहे होते है और उसके आने के बाद उसको डरते हुए सवाल करते है कि क्या उसने सच में ऐसा किया है सब लोगों को अभी भी मज़ाग लग रहा हुता है तब वो सब को बताता है कि वो सच में मास काता है तब बाकियों को विश्वास हो दाता है और टॉड़ो टेंडी सज बोर रहे थे अब उन्हें पता चलता है और अब सब लोग कारल से डरने लगते हैं और तब कारल सोने के लिए चला जाता है तब सारा समुह बंदूग लेकर कारल के रूम में जाता है और उसके बान के रखते हैं अब सब लोग डरे हुए होते हैं मलिसा तो उसे गोली मारने के बारे में बोलती है पर बाकी सब लोग उसे नहीं बोलते है और उसे जेल में बेजने के बारे में बोलते है सुबह गोने के बाद टॉट वो टेंडी कारल को जेल में बंद कर देते है और बाहर से ताला लगा देते है यहाँ टॉट जासपर को ढूनने के लिए बार घुम रहा होता है तब वो देखता है कि जेल का ताला तोटा हुआ है और कारल भाग गया है तब टॉट सबको घर आके बताता है तबी मलीसा भाग कर जास्पर को बचाने के लिए जाती है और तबी सबको पता चलता है कि मलीसा ने ही जास्पर को शुपा के रखा है तबी दूसरे रूम से पिय की मदद से डिसाइट करते हैं कि कारल को कोन मनेगा सबसे छोटी श्ट्रॉग जिसके पास आगी निकी को घारल को मारेगा और वो श्ट्रॉग के पास अती है मतलब अब उसे केरल मारने वाली है केरल टेंशन में एक जगा खड़ी होती है तब तेंडी उसके पास आता है और वो केरल के बोलता है कि कारल को वो मारेगा और उसने अपनी स्ट्रॉ भी छोटी कर रखी होती है टेंडी कारल के लिए एक अच्छा सा मरने के लिए डेट एरिया बनाता है टेंडी सब लोगों को गुटबाय करने के लिए भी बोलता है कारल के आखरी इच्चा होती है कि वो क्यूब को कम्प्रेट करके मरना चाता है फिर वो उस क्यूब को कंप्रेट करने लगता है और टेंडी दूर जाके खड़ा हो जाता है और जैसे कारल क्यूब कंप्रेट करता है तब क्यूब में से बॉंब फच जाता है और कारल के चितर चितरे हो जाते है और यही पे एपिसोड गैरा खतम हो जाता है अब हम देखने वाले है एपिसोड 12 अब टेंडी सब के सामने आता है और कारल को कैसे मारा वो सबको बदाता है वो सबको रूम देखने के लिए चलने को बोलता है और जैसी हो पलट जाता है तो सब लोग देखते हैं कि टेंडी बैक से पूरा बलट से भरा हुआ है तो रूम कारल के बारे में अच्छा-च्छा बोलते हैं और गेल आती है वो भी कारल के बारे में बोलती है पर वह वहाँ पे टेंडी की बारे में भी बोलती है और उसकी तारिप भी करती है ये सुनके टेंडी बहुत खूश हो जाता है फिर टेंडी उसका पन को दखना देता है घराने के बाद भी गेल के तरफ के कारण टेंडी बहुत खुश होता है और उसके वज़े से केरल भी बहुत खुश होती है तॉड मलीशा के लिए सोपे पे सोने की जगा बनाता है पर मलीशा ने जासपर को प्रॉमिस किया होता है कि वो का चुपा है वो किसी को नहीं बताएगी इससे टॉड मलिसा से शौरी बोलता है पर फिर से वो मलिसा को पुछता है कि जासपर का है और तब भी मलिसा उसे बताने के लिए नहीं बोलती है पर उससे टॉड गुसा हो जाता है और वहां से चला जाता है सुबह होते ही, टेंडी अच्छे बच्चे की तरफ खुन को साप कर रहा होता है, तो वहाँ गेल एरिका और केरल आती है और उसकी तारिफ करने लगती है, अब मलिसा जासपर के लिए खाना पैक कर रही होती है, तो टॉट उसे उसके साथ आने के लिए पूछता है पर मलिसा उसको ना बोल दीती है अब हमारे टैंडी मिया ने एक नया जुगार लगा होता है टैंडी मिया गैस बलूं को दाइपर लगा के उसे हवा में उड़ा रहे होते है उसे गेल भी ऐसा करने के लिए मदद करती है अब मलिसा जास्पर के लिए खाना लेकर पोश्ट है, तब वहाँ टॉड भी चुपके से आगया होता है। टॉड जास्पर और मलिसा को बाते करती हुए देखता है, और मलिसा उसे यह बतती है कि सब लोग उसे मिस कर रहे है, और सबसे जाता टॉड। यह सब बाते सुनकर टॉड को अच्छा लगने लगता है, और रोहा से चुक्चाप से चला जाता है। गेल टेंडी के हाथ पर हाथ रखती है, तो टेंडी को कुछ अलग फील होता है, और वहाँ से जल्दी से भाग कर चला जाता है। अब गेल और केरल बात कर रहे होते हैं तो हाँ टेंडी आता है और वो केरल को बोलता है कि गेल को उसके साथ सेक्स करना है वो गेल के बारे में बहुत बुरा सोचने लगता है पर गेल उसकी बगवाज बातों पर ध्यान नहीं देती और वो आसे चली जाती है केरल भी उसे ब इंट खोने लगता है तब मलीषा बोलती है कि उसको उसका-बच्चा किसी ओर से पैदा करना होगा सुबह होते ही वोग अरी के सामने बैटे उलिते हैं और इससी यहाँ पर 12 वह एपीसोड भी खतम होता है अब यहां से 13 वह एपीसोड चलो होता है पर उससे पेले अगर आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब ने किया हो तो सब्सक्राइब कर लिजे क्या कर लिया अरे वाह क्या बात है तो चलिए आगे वरते हैं अब टॉड और मलीसा एर वो थोड़ा टाइम मंगती है इधर टेंडी आधा नंगा होके बच्चों को लेकर डांस कर रहा होता है तब केरल को उसके बैक के बाल देखकर सेक्स करने के इच्छा होती है केरल टेंडी के नाभी को भी तार रही होती है और उसमें वो अपनी उम्ली डाल दीती है अब वो क तोड ने एरिका को जो सवाल पूचा है उसके बारे में टेंडी को बताता है तब एरिका भी उसे बोलती है कि वो उसे प्राइमेट में बताएगी तब एरिका टॉड और मलिसा एक रूम में जाते हैं और उसके बारे में पूछते हैं इधर गेल के सामने ही टेंडी और केडल बहुत से वियर्ट तरीके से किस कर रहे होते हैं तभी वहाँ टॉड रोते हुए आता है मतलब यहाँ एरिका ने उसे बच्चा पैदे करने के लिए मना कर दिया होता है दूसरे दिंग टेंडी और केरल डॉक्टर गेल को पूछने आते हैं कि क्या हो अभी अभी बच्चा पैदा होने की बाद भी सेक्स कर सकते हैं या नहीं तो डॉक्टर गेल उनको हाँ बोल देती है ये बात सुनते ही केरल और टेंडी वही किस करना चालो कर देते हैं और गेल वासे चली जाती है इधर टॉड दुख्यों के बैटा हुआ होता है तब मलिसा उसे मनाने के लिए बहुत सारे गेम्स लाती है पर टॉड को बस ट्रेन वाला गेम ही पसंद आता है और वो उसके साथ खेलने के लिए बाहर चला जाता है इधर टेंडी और केरल भूट दिनों के बाद घपाकप कर रहे होते है और वो भूट जोड जो से चिलाते भी है इधर टॉड टेन के साथ खेल रहा होता है पर मलिसा टेंडी को बोलती है कि टॉड के सामने बेबी के बारे में बात नहीं करना अब बहुत दिन गोज़ा जाते है और अभी भी टॉड टेंडी और केरल आते है वो दोनों टॉड को सच्चा ही बताना चाहते है पर मलिसा उनको ऐसा करने के लिए मना कर देते है तब केरल को हम देखते है कि केरल की बेब में और एक बच्चा है मतलब केरल अब फिर से pregnant है यहाँ सब लोग बैटे हुए होते है तब वहाँ केरल फिर से पेट को छुपा के हुए आती है तब सब लोग बोलते हैं कि वो ऐसे केरल की pregnancy तॉट से छुपा कर नहीं रख सकते तब टॉड वहाँ पूरे घर में ट्रेन गुमा रहा होता है तब टेंडी को एक आइडिया आता है औरो केरल को भी अपने प्लैन में जॉइन करता है अब टेंडी टॉड को बच्चों को संबालना उसे अच्छा नहीं लगता ऐसे बता कर नाटक करता है तब केरल वहाँ आती है और वो बोलती है कि वो खिर से मा बननी वाली है और ये बात सुनकर टॉड और ज़्यादा एक्टिंग करने लगता है टॉड चुपचाप से वहाँ से चला जाता है और वो रूम में आने के बाद सारे खिलोने तोड देता है सुबह होते ही टेंडी और केरल खिलोने वाली रूम देखती है तो पूरी साफ होती है तब वहाँ मली साव और टॉड आते है और अब टॉड अच्छा हो जाता है वो सब के लिए अच्छा सा भाशन भी लिखता है वो पढ़ने लगता है कि तब एरिका बच्चा पईदा करने के लिए मान जाती है ये बात सुनके टॉड बहुत खुश हो जाता है और बाकी सब भी उसकी बातों पर खुश हो जाते है अब हमें एक आदमी के हाथ को दिखाय जाता है वो टेंडी ने हवा में उड़ाय हुए डाइपर को देख लेता है और इसे के साथ यहाँ पे तेरावाई एपिसोड भी खतम हो जाता है अगर आपने हमारे चैनल को सब्स्क्राइब ने किया है तो जल्दी से कर दिजे ताकि हमारा टार्गेट कंप्रिट हो जाए मिलते हैं नेक्स्ट उड़े में